Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Coal India Northern Coalfield Limited की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के फॉर्म फिलअप के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये वैकेंसी NCL द्वारा इनवाइट की गई है, ये आपके फ्रेंड्स अप्रेंटिसशिप पोस्ट के लिए है, जहां पर टोटल 1500 सीट्स आपकी रहेंगी और आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, जो कि 10 जून 2021 से 9/7/2021 तक इसका लिंक एक्टिवेट रहेगा। वैकेंसी फ्रेंड्स, इसमें आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस पता होनी चाहिए, जिसमें फ्रेंड्स आपका 8वीं या 10वीं और साथ में आईटीआई पास आउट होना ज़रूरी है और ये आपने यूपी या एमपी बेस्ड इंस्टीट्यूट से की है तो ही आप एप्लीकेबल हैं इसमें अप्लाई करने के लिए। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये अप्रेंटिसशिप होता है, ये फ्रेंड्स परमानेंट जॉब नहीं होती, ये आपकी एक ट्रेनिंग होती है और ट्रेनिंग करने के बाद आपको अप्रेंटिसशिप का सर्टिफिकेट मिल जाता है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स अप्लाई का लिंक, नोटिफिकेशन, आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस सब आपको यहाँ मिल जाएगा। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए एक ऑप्शन है अप्रेंटिसशिप रजिस्ट्रेशन प्रोसेस, तो इसका मतलब क्या है, तो ये फ्रेंड्स यहाँ पर जो अप्रेंटिसशिप पोर्टल है इस पर आपको रजिस्ट्रेशन करना ज़रूरी है। कैसे आप रजिस्टर कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप सारी प्रोसेस यहाँ पर आपको मिल जाएगी और इस फॉर्म को फिल करने से पहले यहाँ पर रजिस्ट्रेशन आप ज़रूर कर लें। अब बात करते हैं इस वैकेंसी के फॉर्म फिलअप के बारे में। तो और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो फ्रेंड्स ये इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है जहां से आप इसमें ऑनलाइन आवेदन करते हैं। सबसे पहले आपको यहां पर देना है आपका 10 डिजिट का मोबाइल नंबर। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन जो है वो है ट्रेड का, तो आप किस ट्रेड में अप्लाई करना चाहते हैं वो आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए अप्रेंटिसशिप पोर्टल रजिस्ट्रेशन नंबर ये आपको देना होगा और ये आपका अल्फा न्यूमेरिकल होता है। अब यहाँ पर देखिए आपको जो अप्रेंटिसशिप रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपको रजिस्टर यहाँ पर जब आप करेंगे तो आपको ये मिल जाएगा और आपको जो प्रोसेस है वो मैंने jobrasta.com पर आपको पहले ही प्रोवाइड कर दी है। आप रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को चेक कर सकते हैं और रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स आपका जो डैशबोर्ड है ये ओपन हो जाता है और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको एक ऑप्शन मिलता है, देखिए अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटी का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको करना क्या है, आपको देखिए यहाँ पर मैंने एक लिंक दिया है आपको जो कि है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जब आप करेंगे अप्रेंटिसशिप इंडिया पर, उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर नॉर्थन कोलफील्ड लिमिटेड सर्च करना है या फिर आपको जो ये कोड दिया गया है ये कोड आप यहाँ से कॉपी कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पर जो आपको स्टेबलाइजमेंट का नाम दिया गया है यहाँ पर आप इसे पेस्ट करेंगे और इसके बाद ये नॉर्थन कोलफील्ड लिमिटेड आपके सामने आ जाएगा, आप इसे सेलेक्ट करेंगे और इसके बाद देखिए चार आपको यहाँ पर वैकेंसीज मिल जाएंगी। आप जिस भी ट्रेड के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसके सामने दिए गए अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप यहाँ पर इस पोर्टल से भी अप्लाई कर लेंगे। तो ये अप्लाई प्रोसेस करने के बाद ही आपको ये फॉर्म फिल करना है। तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करेंगे आप अप्रेंटिसशिप इंडिया पर, उसके बाद यहाँ पर इसको सर्च करेंगे नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड को और उसके बाद आप यहाँ से अप्लाई करेंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स आप आएंगे इस पोर्टल पर और यहाँ पर आपको अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर जो रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिला है वो आपको यहाँ पर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर देना है नाम। नाम वही रखिएगा जो कि आप अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर करते हैं और यहाँ पर फिल करते हैं। मिडिल नेम और लास्ट नेम आपको यहाँ पर देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपका यहाँ पर है जो कि है फादर, हस्बैंड या गार्जियन नेम, जो भी आप यहाँ देना चाहें वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद आपका जेंडर आपको सेलेक्ट करना है, आपका रिलीजन आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, हिंदू, इस्लाम, सिख, क्रिश्चियन या अदर। इसके बाद है कास्ट है कैटेगरी, जनरल, ओबीसी, एससी या एसटी, आपकी जो भी कास्ट है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। नीचे आपको मिलता है क्या आप शारीरिक रूप से दिव्यांग हैं, पीएच कैंडिडेट अगर आप हैं तो यस कर सकते हैं और आपको कैटेगरी यहाँ सेलेक्ट करनी होगी, नहीं तो आप इसमें नो करेंगे। आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो आपको यहाँ पर देखिए डेट ऑफ बर्थ के जो क्राइटेरियाज हैं वो दिए गए हैं, तो आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद है आपका एड्रेस सेक्शन, तो पूरा एड्रेस जो भी आप लिखते हैं अपने मकान संख्या, मकान संख्या मान लीजिए आपका नहीं है, उस कंडीशन में आप नॉर्मल जो भी अपना एड्रेस लिखते हैं वो लिख सकते हैं। आपका विलेज क्या है या फिर मंडल क्या है, इसके बाद सिटी कौन सी है, डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, स्टेट कौन सा है और पिन कोड कौन सा है। परमानेंट कॉरेस्पॉन्डेंस अगर सेम है आप सेम कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री कर सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स ये वैकेंसीज ऑल इंडिया नहीं है, आप अप्लाई चाहे कैसे भी कर सकते हैं। अगर आपने कहाँ पर कहीं के भी निवासी हैं आप अप्लाई कर सकते हैं, पर बस एक कंडीशन जो यहाँ पर आपकी रखी गई है वो यही रखी गई है कि आपने एनसीवीटी या एससीवीटी रिकॉग्नाइज यूपी या एमपी बेस्ड इंस्टीट्यूट से फुल टाइम रेगुलर कोर्स आपने किया हुआ है तो ही आप एप्लीकेबल होंगे अप्लाई करने के लिए। ये चीज़ आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एंटर करना है आपका टेक्निकल क्वालिफिकेशन। तो सबसे पहले आईटीआई की डिटेल आपको फिल करनी है, आपका जो भी इंस्टीट्यूट है उसका नाम आप यहाँ फिल करेंगे। इसके बाद उस आईटीआई इंस्टीट्यूट का मतलब जहाँ से आपने ये करा है, आपने आईटीआई किया है, उसका जो एड्रेस है वो एड्रेस आपको लिखना है, आपको डिस्ट्रिक्ट लिखना है, स्टेट लिखना है। तो दो ही स्टेट आपको मिलेंगे, मध्य प्रदेश या उत्तर प्रदेश। यहाँ से आपने पास आउट करना ज़रूरी है। ट्रेड आपको सेलेक्ट करना है, ट्रेड आप सेलेक्ट कर लेंगे। कोर्स आपका कब स्टार्ट हुआ और कब कंप्लीट हुआ, तो आपको कंप्लीट डेट आपको यहाँ पर देनी होगी, आपने कब इसको कंप्लीट किया है। और इसका लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पर date, month and year select करने हैं। अब यहाँ पर है आपका कोर्स प्रारंभ दिनांक। अब ये आपके पास आपकी जो एडमिशन स्लिप होती है उसमें आपको ये मिल जाएगा। अगर आपका उसमें ये नहीं है उस कंडीशन में फ्रेंड्स आपको करना क्या है, आपको जो ड्यूरेशन है आपके कोर्स की उसके लमसम आपको डेट यहाँ पर देनी होगी। ईयर ऑफ पासिंग क्या है, तो आपका जो ईयर ऑफ पासिंग है वो आपको देना होगा। इसके बाद है total marks of all subject, तो सभी सब्जेक्ट्स को मिलाकर मतलब ओवरऑल जो आपने आईटीआई पास आउट की है उसमें आपके कितने में से कितने नंबर्स आए हैं। तो मैं भी सैंपल के तौर पर एंटर कर रहा हूँ। आपको फ्रेंड्स आपके अकॉर्डिंग यहाँ पर डाटा ये फिल करनी होगी, आपकी परसेंटेज यहाँ पर आ जाएगी। आपका लैंडलाइन नंबर है, आपकी मेल आईडी आपको यहाँ पर देनी है। इसके बाद है फाइनेंशियल डिटेल, तो आपका अकाउंट किस बैंक में है, उस बैंक का एड्रेस क्या है, बैंक की खाता संख्या क्या है और आईएफएससी कोड क्या है, यह आपको देना होगा। आईएफएससी कोड अगर आपको नहीं पता है तो आईएफएससी कोड आपकी बैंक की पासबुक पर होता है या फिर आप गूगल पर जाएंगे तो वहां पर भी आप सर्च कर सकते हैं आपके बैंक का आईएफएससी कोड। तो ये आपकी बैंक की डिटेल्स होती हैं, आपकी डिटेल्स हैं, ये आप अपने अकॉर्डिंग फिल कर सकते हैं। आपका पैन नंबर, आपका आधार नंबर आप यहाँ पर फिल करेंगे। नीचे आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, तो यहाँ पर देखिए आपको फ़ोटो अपलोड करनी है और ये फ्रेंड्स आपके जेपीजी फॉर्मेट में होगी। 30 से 80 केबी का साइज़ है, सिग्नेचर का 15 से 40 केबी का साइज़ है और आपके पेरेंट्स के जो सिग्नेचर है उसका साइज़ भी 15 से 40 केबी है। आईटीआई का जो सर्टिफिकेट है ये आप जेपीजी फॉर्मेट में ही अपलोड करेंगे 50 से 120 केबी के लिए। नीचे आपकी जो मार्कशीट है ये आपको अपलोड करनी है जेपीजी फॉर्मेट में 50 से 120 केबी में और आपकी आठवीं या दसवीं की मार्कशीट 50 से 120 केबी में, आपका पैन कार्ड और आपका आधार कार्ड ये भी आप जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करेंगे। नीचे फ्रेंड्स यहाँ पर अभी आपका कास्ट का ऑप्शन नहीं आया है, अगर आप यहाँ पर कास्ट सेलेक्ट करते हैं तो आपको जो कास्ट है वो भी आपको अपलोड करनी होगी। जैसे हमने यहाँ पर सेलेक्ट की है जनरल, अगर हम ओबीसी या एससी या एसटी सेलेक्ट करते हैं तो उस कंडीशन में आपको यहाँ पर कास्ट सर्टिफिकेट का ऑप्शन भी मिलेगा जो कि आप यहाँ पर अपलोड करेंगे। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक्सेप्ट टर्म्स एंड कंडीशन लिखना है, प्लेस लिखना है जहां से आप इस फॉर्म को फिल कर रहे हैं और इसके बाद आप यहाँ पर रोबोट नहीं है तो आप इस पर टिक करेंगे और इसके बाद आप यहाँ से सबमिट फॉर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सबमिट करने से पहले डाटा को वेरीफाई और चेक जरूर कर लें, उसके बाद ही आप यहाँ से इसे सबमिट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो ये फॉर्म है ये फाइनल सबमिट हो जाएगा और आपको यहाँ पर राइट हैंड साइड में प्रिंट का ऑप्शन मिल जाएगा और अपना जो फाइनल प्रिंट आउट है वो निकाल कर आप अपने पास रख सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस वीडियो हमने बात की नॉर्थन कोलफील्ड लिमिटेड NCL का अप्रेंटिसशिप पोस्ट का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको सारी प्रोसेस बता दी है, आप कैसे आवेदन करेंगे। सिंपल स्टेप है, ज़्यादा कुछ आपको कुछ फिल करना नहीं है। बस आपको यहाँ पर अप्लाई करने से पहले अप्रेंटिसशिप जो आपका यहाँ पर पोर्टल है यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन और उसके बाद यहाँ पर अप्लाई करना ज़रूरी है। इसके बाद आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आकर अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पर जो भी जानकारी मैंने आपको प्रोवाइड की है अगर आपको ये पसंद आई है तो आप friends like subscribe and share जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel and last thanks for watching.